Hello everyone, मैं हूँ Dr. Vignesh, Consultant Rheumatologist, Apex Center for Rheumatology वरागल. आज May 10, 2020, World Lupus Day observe हो रहा है. SLE यानि की Lupus एक autoimmune disease है. इस autoimmune disease के वज़े से आपको fever, दूप में निकलने की समय पे चेहरा पे राशस या मूँ के अंदर चाला, ये सब होने का chances है. Apart from this, बाल जादा गिरना, तकान मैसोस होना, हीमोगलोबिन कम होना, लिवर, किद्नी, लंग्स, हार्ट, इस सभी organs में, including brain, problem होने का chances है. इन सब पे आपको हटा के रखना है, तो एक important factor है SLE में, जो है sun protection. हाँ, sun protection एक important factor है, जो की, ना आपको skin के protect करता है, और skin के अलावा, जो organs हमारे body में है, उन से भी हमें lupus से सुरक्षित रखता है. ओके, इसके लिए आपको क्या करना है, आप जो lupus patients है, sun protection को बहुत ध्यान से रखना होगा. सबसे पहले चीज, sunscreen, आपकी doctor जो sunscreen देते हैं, उसको body में जहाँ-जहाँ sunlight exposure भोता हो, वहाँ पे आपको apply करना है. morning, 10 बजे से लेखे, evening, 6 बजे चग, आपको कहीं से भी बाहर निकलने की chances को avoid करना पड़ेगा. नमबर 3, जब भी बाहर निकलते हैं, एक umbrella लेके जाएए. नमबर 4, fully covered clothes पहन लीजिए, ताकि आपको sunlight से protection रहे, और आप भी सुरक्षित रहे. इन सबी के अलावा, आप अपनी medicines को regularly लिखाना है, और आपकी rheumatologist को regularly follow करना है. हम सब आज ये decision रे लेंगे हैं कि, आज से कोई भी lupus patient, इस sun protection को ध्यान में ना रखे हुए complications में land up नहीं होनी चाहिए. जैहंद, जैबारत. आपकी ये वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और notifications के लिए बेल अकाइकोन को क्लिक करना ना बूलिए. जैहंद, जैबारत.